Hi everyone, welcome back to my YouTube channel online study Gyan. Guys, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ यूपी बोर्ड एग्ज़ाम 2022 का टेंथ क्लास का विज्ञान का पेपर। तो चलिएगा वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये पेपर है आपका यूपी बोर्ड एग्ज़ाम 2022 का पेपर है, टेंथ क्लास का विज्ञान का, Science का। और ये पेपर हुआ है आज 4 अप्रैल 2022 को। पेपर में टोटल 16 पेज हैं और पेपर का पूर्णांक है 70 नंबर। पेपर का टाइम है 3 घंटा 15 minute. पेपर Hindi and English दोनों लैंग्वेज में है आपका ये, ठीक है। और यहाँ पे कुछ निर्देश हैं। पेपर आपका 3 सेक्शन में डिवाइड है, कै में, ख में और ग में। उसके बाद में यहाँ से है टर्नओवर सेकंड पेज, ये है पेपर का सेकंड पेज, ठीक है। यहाँ पे कुछ निर्देश हैं, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ से स्टार्ट है आपका तीसरा पेज खंड के, और ये है आपका पहले का के। एक गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या 30 सेंटीमीटर है, इसकी फोकस दूरी होगी। कोई गोलीय दर्पण है जिसकी वक्रता त्रिज्या 30 सेंटीमीटर है, इसकी फोकस दूरी कितनी होगी, ये आपको बताना है, ठीक है। तो फोकस दूरी का जो फार्मूला होता है वो होता है एफ बराबर आर अपॉन टू। जो फोकस दूरी होती है वो वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, ठीक है। तो वक्रता त्रिज्या की आधी मतलब 15 सेंटीमीटर, इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड है। उसके बाद है ख, किसी वस्तु का आभासी, सीधा और बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु को उत्तल लेंस के सामने रखते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड है, फोकस दूरी के दोगुनी दूरी पर है, ठीक है। उसके बाद है आपका गै, वैद्युत ऊर्जा का मात्रक है। तो वैद्युत ऊर्जा का मात्रक है किलोवाट घंटा, ऑप्शन फोर्थ आपका राइट आंसर है। उसके बाद है आपका नेक्स्ट पेज, ये है आपका चौथा पेज। विद्युत धारा का मापन करते हैं तो वो करते हैं एमीटर द्वारा, ठीक है। एमीटर जो है वो विद्युत धारा के मापने के काम में आता है। उसके बाद में आपके सेम क्वेश्चन इंग्लिश में है और यहाँ से स्टार्ट है आपका पांचवा पेज, ठीक है। और ये है आपका दूसरे का क्या, ये आपका क्वेश्चन है, सोल्व करना है आपको। उसके बाद है आपका दो का ख, श्वेत प्रकाश के विक्षेपण से आप क्या समझते हैं? श्वेत प्रकाश के वर्ण विक्षेपण में प्राप्त विभिन्न रंगों का क्रम लिखिए, ठीक है। तो इसका मैं आपको बता देता हूँ आंसर। श्वेत प्रकाश किरण का अपने अवयवी रंगों की प्रकाश किरणों में विभाजित होना प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहलाता है, ठीक है। एक बार और सुन लीजिएगा, श्वेत प्रकाश किरण का अपने अवयवी रंगों की प्रकाश किरणों में विभाजित होना श्वेत विभाजित होना प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहलाता है। और इसमें जो रंगों का क्रम है वो नीचे से देखिएगा, बैंगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी, लाल। इसके लिए आप बीवग्योर को भी याद कर सकते हैं, ठीक है। बीवग्योर इसी से नीचे नीचे से स्टार्ट होगा बैंगनी कलर से। उसके बाद है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत विभव तथा विद्युत विभवांतर की परिभाषा तथा इनके मात्रक लिखिए। विद्युत विभव एकांक धनावेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य उस बिंदु का विद्युत विभव कहलाता है। इसका मात्रक वोल्ट है, ठीक है। उसके बाद में देखिएगा वैद्युत विभवांतर, एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जाने में किए गए कार्य को उन दोनों बिंदुओं के बीच विभवांतर कहते हैं। इसे वी से शो करते हैं और इसका मात्रक होता है जूल अपॉन कूलाम, ठीक है। उसके बाद में ये आपके सेम क्वेश्चन इंग्लिश में है और ये है गाइज आपका छठा पेज और यहाँ पे है आपका 4 नंबर का क्वेश्चन, दूरदृष्टि दोष क्या है, इसे किस प्रकार संशोधित किया जा सकता है, आवश्यक किरण आरेख भी बनाइए, ठीक है। दूरदृष्टि दोष वह दोष है जिसमें नेत्र को दूर की वस्तुएं तो स्पष्ट दिखाई देती हैं बट निकट की वस्तुएं धुंधली दिखाई देती हैं, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। दूरदृष्टि दोष में दूर की वस्तुएं तो स्पष्ट दिखाई देती हैं बट निकट की वस्तुएं धुंधली दिखाई देती हैं और दूरदृष्टि दोष में उत्तल लेंस का यूज किया जाता है। उसके बाद में अथवा में आपके क्वेश्चन हैं सॉल्व करने के लिए, ठीक है। और यहाँ पे है आपका सातवां पेज, यहाँ पे सेम क्वेश्चन आपके इंग्लिश में है, ठीक है। ये 7 नंबर का आपका लॉन्ग क्वेश्चन है वैद्युत मोटर के बारे में। उसके बाद है ये आपका आठवां पेज है और ये है आपका ख। यहाँ से आपका section B part B start होता है। कार्बन परमाणु की संयोजकता है तो वो है 4, ऑप्शन थर्ड आपका राइट आंसर है। उसके बाद है ख, कैल्शियम फास्फेट का सूत्र है तो वो है C A three P O four का होल ट्वाइस, ठीक है, ऑप्शन थर्ड आपका राइट आंसर है। उसके बाद है आपका 5 का ग, रासायनिक समीकरण इतनी इतनी है तो ये है अवक्षेपण अभिक्रिया, ऑप्शन थर्ड आपका राइट आंसर है। उसके बाद में आपके सेम ऑप्शन इंग्लिश में है, ठीक है। और यहाँ से स्टार्ट है आपका 10वां पेज, इसका आई यू पी एस सी नाम लिखना है तो वो हो जाएगा एथेनोइक अम्ल। और उसके बाद है आपका वैद्युत रासायनिक श्रेणी के किन्हीं दो उपयोग लिखिए, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट है आपका 12वां पेज और यहाँ से स्टार्ट है आपका सेक्शन सी। क्लोरोफिल अवशोषित करता है तो वो करता है प्रकाश ऊर्जा को, ऑप्शन थर्ड आपका राइट आंसर है। जैव विकास का सिद्धांत प्रतिपादित करने वाले वैज्ञानिक का नाम है तो वो नाम है चार्ल्स डार्विन, ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर है। उसके बाद है मानव में भ्रूण को पोषण मिलता है तो वो मिलता है प्लेसेंटा से, ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन विषमपोषी नहीं है तो वो है मनी प्लांट। उसके बाद में सेम क्वेश्चन आपके इंग्लिश में है, ठीक है। ये है आपका 14वां पेज और ये आपके शॉर्ट हैं 3 और ये है आपके लॉन्ग और आपका पेपर फिनिश।